गुड मॉर्निंग बच्चों, तो कैसे हो आप सब? आशा करता हूं कि आप स्वस्थ हैं। तो आज मैं आपके लिए नोट्स लेके आया हूं how do organism reproduce के क्लास टेंथ का जो चैप्टर एट्थ है biology में। कुछ बच्चों ने बोला था सर नोट्स हमें चाहिए हैं, तो पीडीएफ तो अभी मैं नहीं प्रोवाइड कर पा रहा हूं, लेकिन ये दो से तीन मिनट की वीडियो रहेगी, आप इसको नोट कर लेना आराम से, ठीक है। तो आप नोटबुक में नोट कर लेना जो जो पॉइंट आपको इसमें दिखाई देंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है सारे। नब्बे परसेंट से ज़्यादा कवर है इसके अंदर। कोई एक दो पॉइंट अगर रहता है तो वो आप को मैं बाद में बता दूंगा, या आपको लगता है कि सर ये पॉइंट हमारा है नहीं इसमें, उसको मैं उसका मैं आपको अलग से भेज दूंगा, क्योंकि देखो यहाँ पे हम डीपली हर एक पॉइंट को तो मैं नहीं बता पाऊंगा, शॉर्ट में है ये, शॉर्ट नोट्स हैं थोड़े से। जिस बच्चे ने पहले कर लिया उसका रिवीजन हो जाएगा यहाँ से अच्छा, और exam से पहले इसका रिवीजन आप करते हो अगर एक बार, तो आपका पूरे चैप्टर का रिवीजन अच्छी तरह से हो जाएगा। तो आइए मैं दिखा देता हूँ आपको नोट्स। ये वीडियो को रोक रोक के आप नोट कर लेना अपनी नोटबुक में। जिसको पीडीएफ चाहिए है जिसको पीडीएफ चाहिए है मैं आपको बता रहा हूँ, हमारा टेलीग्राम पे चैनल है। टेलीग्राम के अलावा भी हमारे पास आप कांटेक्ट नहीं कर पाओगे। टेलीग्राम पे आप SK academy, सॉरी ये स्मॉल में ही चलेगा, ध्यान रखना बात, A C A D E M Y team, S K academy team के नाम से सर्च करोगे, हमारी इसका लोगो मिल जाएगा आपको, वहां पे ज्वाइन हो सकते हो आप। वहां से आपको जो है पीडीएफ हम प्रोवाइड करवा देंगे। तो जो भी बच्चे को डायरेक्ट पीडीएफ चाहिए तो वहां से लेना, अदरवाइज आप वीडियो से यहाँ से काम चला सकते हो। ये देखिए नोट्स आपके जो हैं कंप्लीट एनसीईआरटी बेस है, ये एनसीईआरटी से अलग कुछ नहीं है, बस हमने थोड़ा सा इसको कलरफुल बना के आपके लिए वो बना दिया है। तो आप नोट करते रहना इसको, हर एक पॉइंट पे क्वेश्चन बन रहा है, ये ध्यान रखना बात। टोटली सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पॉइंट उठाए गए हैं, जिसने एक बार पढ़ रखा है उसी को समझ में आएगा। अगर कोई बच्चा कहता है कि सर इस पे क्लास ले लो, हमारी एक वीडियो बना दो ताकि हमें समझाइए, तो वो कमेंट कर देना आप मुझे, तो मैं बना दूंगा उस पर वीडियो, ठीक है। अगर लाइव क्लास पॉसिबल हो पाई तो लाइव क्लास भी ले लेंगे। तो मैं इसको धीरे धीरे स्लाइड कर रहा हूँ, आप नोट करते जाना, रोक कर कर लेना आराम से। हर एक पॉइंट देखो, ये फ्रेगमेंटेशन है, उसका डायग्राम साथ में उसकी हेडिंग है, उसके एग्जाम्पल हैं, हर एक चीज़ आपको मिल जाएगी इसमें, जहाँ से क्वेश्चन बनने की उम्मीद है। इसके साथ साथ नेक्स्ट वीडियो में इसके जो क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर पे, प्रीवियस ईयर जो पिछले साल के CBSE में पूछे गए हैं, HBSE में पूछे गए हैं, वो भी मैं आपको वो दे दूंगा ताकि वो आप रिवीजन करें। एक बात मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ, अभी से स्टार्ट कर देना प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को उठाना, ठीक है। चैप्टर वाइज जितने भी chapter wise previous year question है उनको एक को मत छोड़ना, चाहे हरियाणा बोर्ड के बच्चे देख रहे हो चाहे CBSE के बच्चे देख रहे हो। जो CBSE के बच्चे हैं वो CBSE बोर्ड के क्वेश्चन उठाएं, और HBSE के जो बच्चे हैं वो HBSE बोर्ड के क्वेश्चंस को उठाएं। प्रीवियस ईयर को उठाना शुरू कर दें अभी, ठीक है। जितने भी प्रीवियस ईयर में पिछले सात से आठ साल के क्वेश्चन जितने भी हैं वो आपने करने हैं।
और अगर कोई पॉइंट ऐसा लगता है कि सर हमें उस पर वीडियो डालिए तो आप कमेंट कर देना, मैं उसी पे वीडियो बना के डाल दूंगा easy मेथड में, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पेज पर, ये हाइड्रा का एग्जाम्पल है, दो में आता है हाइड्रा ये, तो आप नोट करते रहना, वीडियो ज़्यादा लंबी ना बने, आप इसको रोक के फिर नोट कर लेना बाद में। लास्ट में क्वेश्चन आंसर भी मिलेंगे आपको इसके, ओनली क्वेश्चंस मिलेंगे, आंसर आपको इसी इन्हीं नोट्स से निकालने हैं, जिसको समझ में आ जाएंगे ये नोट्स, उनके क्वेश्चंस के आंसर आप आसानी से निकाल पाओगे, ठीक है। अब ये सेकंड पार्ट आ गया हमारा, इसमें ये मेन है हमारा, ये जो पार्ट है इसके डायग्राम साथ में आ रहे हैं। डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, डायग्राम में नेमिंग आती है CBSE में बहुत बार, नेमिंग इंपॉर्टेंट डायग्राम है। सीड फॉर्मेशन की प्रोसेस है, पॉइंट टू पॉइंट बनेगा सारा, एक एक लाइन में एक एक क्वेश्चन का जवाब है पूरा। फर्टिलाइजेशन किसको बोलते हैं, सेल्फ पोलिनेशन, क्रॉस पोलिनेशन, ठीक है। ये भी बहुत बार आता है exam में, इसकी नेमिंग आती है और वैसे भी आ जाता है कई बार, ठीक है। नेमिंग तो जरूर कर लेना, जिसको बनाना आए या ना आए, लेकिन नेमिंग आपको याद होनी चाहिए कौन सा पार्ट कहाँ पर है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा। यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं बहुत बार, हरियाणा बोर्ड में बहुत बार क्वेश्चन आए हैं, CBSE में भी आए हैं, वन या टू मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, छोटे क्वेश्चन। इसमें से अलग अलग पार्ट्स के बारे में पूछ लेता है वो, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में। तो यहाँ पे आप जो है इनको नोट कर लेना बाद में वीडियो को आराम से। नेमिंग सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं पहले ही बता रहा हूँ आपको बार बार, नेमिंग आ सकती है exam में आपकी। अब फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम आ गया है, इसमें भी नेमिंग इंपॉर्टेंट है, चार पांच जितने भी नेमिंग के वो पार्ट्स हैं वो आपको नोट करने हैं। उसके बाद एग is fertilised जो है उस टाइम पे क्या प्रोसेस होगी, तो ये जो है मैं आपको दिखा चुका हूँ कंप्लीटली चैप्टर के जो नोट्स हैं, बस लास्ट रह गया हमारा पॉइंट। एक एक पॉइंट से कई कई क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो आपने इनको नोट कर लेना अपनी कॉपी में, और जो भी आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे फिर वो इन्हीं में से क्वेश्चन के आंसर निकलेंगे, ठीक है। मैक्सिमम जो है आपके पचानवे परसेंट प्लस क्वेश्चन यहीं से निकल जाएंगे सारे।
मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अभी से लगाना शुरू कर दो, पिछले साल के CBSE के चैप्टर वाइज, जिसको नहीं मिल रहे हैं, जिसको चाहिए तो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। और जिसको उन पे अगर उन पे एक्सप्लेनेशन चाहिए कि सर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे एक्सप्लेनेशन दीजिए हमें, वो भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। कुछ क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूँ इन नोट्स के बेस पर ही, इन नोट्स में जो क्वेश्चन आंसर आए हैं आपके उसमें से निकल जाएगा। वेरी शॉर्ट है, वन मार्क्स से क्वेश्चन है ये, ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आ गए। फिर जिसने जिन्होंने नोट्स पढ़ ली अच्छी तरह से वो उनका जवाब दे देगा आसानी से, ठीक है ना। इन्हीं में से ये क्वेश्चन सारे मार्क्स के अकॉर्डिंग जवाब देना है, ये ध्यान रखे बात। ये थ्री मार्क्स के आ गए हैं, फिर ये फाइव मार्क्स के क्वेश्चन आ गए। तो वह फाइव मार्क्स के क्वेश्चन आते ही नहीं बच्चों, मैं पहले बता रहा हूँ आपको, बट ये हमें बस ये है कि प्रैक्टिस के लिए आपको पता चल जाएगा। फाइव मार्क्स में मत उलझना, छोटे पार्ट में आएंगे, जैसे ये पार्ट में दे रखा है ना, दो दो पार्ट में डिवाइड करके देखा है, ऐसे पार्ट्स में क्वेश्चन आते हैं। उसके बाद वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन आ गया हमारा, ये ये भी आते हैं exam में। तो कुछ क्वेश्चन तो मैंने आपको दिखा दिए यहीं पे, और हिंट साथ में दे रहा हूँ आप क्वेश्चन को सोल्व करने की हिंट जो है कुछ क्वेश्चंस की है जो ऊपर दिए गए हैं ना, उनके कुछ क्वेश्चन की, सभी की नहीं है कि आपने आंसर कैसे देना है, सिर्फ इतना ही क्वेश्चन आंसर देना है, ठीक है। ज्यादा आपने ये नहीं कि दूसरे सब्जेक्ट की तरह भरना है उसको फुल लिखना ही लिखना है, उसमें बहुत सारा ऐसा नहीं है, ठीक है। तो हमारी वीडियो जो है अब यहाँ पे स्टॉप हो रही है, और हमारे चैप्टर जो था, हमारा एट्थ चैप्टर जो था, इसके नोट्स हो गए हैं आपके लिए कंप्लीट। अगर किसी और चैप्टर के चाहिए तो आप कमेंट करें, और क्वेश्चन बैंक अगर किसी बच्चे को चाहिए है किसी भी चैप्टर का प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का CBSE के, या अभी प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, हमें कमेंट कर देना, मैं जो है कोशिश करूंगा उसी के अकॉर्डिंग वीडियो डाल दूंगा। टेलीग्राम को आप ज्वाइन कर लेना, टेलीग्राम पे ही आपको सारी पीडीएफ मिलती रहेंगी, ठीक है, ये ध्यान रखें बात। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए करते रहें अपनी तैयारी कंटिन्यू, और जो चैप्टर आपको आसान लगते हैं वो पहले करें, जो मुश्किल लग रहे हैं वो आप हमें फिर बताएं, हम आपकी उनमें हेल्प करेंगे।